नमस्कार दोस्तों, मैं Kunal Kalra, आपका बहुत बहुत स्वागत। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे marriage lines on female hand. ये अक्सर क्वेश्चन मेरे पास आता है कि female hand पे marriage line कैसी देखनी चाहिए। अब ज़्यादातर तो ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से इसलिए होता है कि आप लोग अपने पार्टनर के अंदर, फीमेल के अंदर देख देखना चाहते हैं कि marriage line कैसी है, कहीं डिस्टर्ब तो नहीं है, कहीं ब्रोकन तो नहीं है, कि अगर ये ब्रोकन है तो इनका मतलब इसका रिश्ता टूटेगा, कहीं दो तीन तो नहीं है। अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि कई बार कहा जाता है कि दो तीन तो नहीं है marriage line. अब marriage line अगर दो तीन दिख जाती हैं तो आपको लगता है कि ये दो तीन रिलेशनशिप्स होंगे तो इस वजह से भी हमें शादी नहीं करनी चाहिए। स्पेसिफिकली हम फीमेल को ही क्यों पॉइंट कर रहे हैं कि हमने फीमेल के हाथ में ही देखनी है लाइन। देखिए, इसमें यह भी क्वेश्चन है कि हमें क्या देखना चाहिए फीमेल के हैंड में। देखिए, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि हम इन चीज़ों को इग्नोर कर सकते हैं, हमने लाइंस को देखने हैं और वो मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा भी, ऐसा नहीं है नहीं बताऊंगा, बताऊंगा भी। मगर हमने ये चीज़ नहीं, देखिए क्या चीज़ें देखनी चाहिए। अब ये डिपेंड करता है कि सामने वाले के ऊपर। हर आदमी की एक ही नीड नहीं होती कि एक ही रिलेशनशिप लाइन होनी चाहिए, सीधी होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए। कुछ लोग ये भी देखना चाहते हैं कि भैया हमें पैसे वाला स्पाउस स्पाउस चाहिए, तो वो पैसे वाली चीज़ें चेक करेंगे कि लड़की के हाथ में पैसा है या नहीं है। कुछ इमोशनल चेक करेंगे कि इसके इमोशंस बहुत अच्छे होने चाहिए। अब इमोशंस अच्छे होंगे तो ओवरफ्लो होंगे ही होंगे। समझ रहे हैं मेरी बात को? कोई चाहेगा आउटर ब्यूटी बहुत अच्छी हो, इंटरनल चाहे ना हो। कोई कहेगा इंटरनल ब्यूटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है आप किस तरह से हैं, आपके माइंड में क्या चल रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे अब जैसे ये हाथ देखिए, ठीक है, ये हाथ में गहरी एक ही लाइन है। अब इसका मतलब क्या हुआ? marriage line को आज हम डिटेल में थोड़ा समझेंगे तो आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा इसी वीडियो के अंदर। अब देखिए ये गहरी लाइन ये क्या शो करती है? ये गहरी लाइन जो इस हाथ के अंदर है ना, ये शो करती है कि ये चाहते हैं मेरा एक ही रिलेशन हो, गहरा रिलेशन हो, पक्का रिलेशन हो और मुझे सब कुछ उसमें मिले। आइडल पार्टनर ढूंढने की खोज जो होती है वो सिंगल लाइन, गहरी लाइन, थिक लाइन बताती है। तो अगर आप अपने फीमेल पार्टनर के अंदर ढूंढ रहे हैं तो उनके हाथ में अगर एक लाइन है और गहरी खुदी हुई थिक है तो इसका मतलब वो उनके दिमाग में, अगर लेफ्ट हैंड में है तो इसका मतलब अरेंज मैरिज के चांसेस ज़्यादा है। और अगर वो एक खुदी हुई, एक गुथी हुई लाइन है तो इसका ये मतलब है कि वो एक रिलेशन चाहती हैं और उस रिलेशन में सब कुछ चाहती हैं कि मुझे सेक्स भी उस रिलेशन में मिले, मुझे प्यार भी, मुझे पैसा भी, मुझे सब कुछ, एक सपोर्ट मिले, एक दोस्त भी मैं उसी में देखना चाहते हैं। वो जो हर चीज़ देखना चाहते हैं ना, वो एक सिंगल लाइन बताती है। अब इसका ये मतलब नहीं कि इनका दूसरा अफेयर नहीं हो सकता या इनकी दूसरी शादी नहीं होगी, ये गलत प्रिडिक्शन होगी। अगर कोई आपको ये कहता है कि इनकी दूसरी शादी नहीं होगी, it's a wrong prediction.
मैं बताता हूँ क्या होगा इसमें। अगर इनका बाई चांस पहली शादी में कोई प्रॉब्लम आ गई या स्पाउस की डेथ हो गई या डाइवोर्स हो गया, कुछ भी हो गया, तो ये सेकंड पार्टनर में भी यही चीज़ें ढूंढेंगी। ये सेकंड पार्टनर जो होगा उसमें भी जब तक इनको मिलेगा नहीं, ये नहीं रिलेशनशिप में जाएंगी। इनको चाहिए सेम चीज़ ही रिलेशनशिप के अंदर, कि सेम चीज़ ही रिलेशनशिप के अंदर मुझे मिलेगा, सेम पार्टनर, आइडल पार्टनर मिलेगा तो मैं जाऊंगी रिलेशनशिप में, वरना नहीं जाऊंगी। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है नोट करने वाला, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि अगर मल्टीपल लाइंस होती हैं तो, ठीक है ना, marriage line के अंदर अगर मल्टीपल लाइन है, अगर मान लीजिए मेरे को एक लाइन दिखती है छोटी, तो उसका मतलब कुछ छोटा रिलेशन था जो कुछ पीरियड चला और उसके बाद ठीक है, बिग मतलब ख़त्म हो गया वो रिलेशन, दिमाग से आउट हो गया। अगर तीन लाइनें दिखती हैं तो तीन लाइनों का मतलब हो गया कि एक रिलेशनशिप और फ्यूचर में, मतलब marriage line के बाद, अब वो देखना है कितना प्रोमिनेंट है, छोटा सा है तो इसका मतलब कोई और रिलेशन बन सकता है। अब ये रिलेशन ज़रूरी नहीं है कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर ही हो, इसका ये मतलब है किसी का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, किसी से एक फीलिंग्स आप अपने दिल की सारी शेयर कर सकते हो, उसके चांसेस हैं इन द फ्यूचर. मगर अगर आपको ये तीन से ज़्यादा दिख रही हैं, फिर आपने चेक करना है, फिर आपने सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं रहना है, फिर आपने सिर्फ यहाँ तक सीमित नहीं रहना, फिर आपने हार्ट लाइन देखनी है कि हार्ट लाइन से कुछ ड्रॉपलेट्स तो नहीं निकल रहे हेडलाइन के ऊपर। अगर निकल रहे हैं तो इसका ये मतलब है इनके बहुत सारे रिलेशन है, एक रोमांटिक नेचर है, मतलब इनका जो दिल है वो एक तरफ रुक नहीं पाता, या मतलब इनके दिल को कोई सही इंसान नहीं मिला। यहाँ हमें हॉरोस्कोप कनेक्ट करनी पड़ेगी, यहाँ हमें हॉरोस्कोप कनेक्ट करनी पड़ेगी कि हॉरोस्कोप में देखना है कि कितने रिलेशनशिप्स दिख रहे हैं, कि आगे वो पीरियड आएगा फिर किसी रिलेशनशिप का, तो अगर ऐसा दिख रहा है तो इनकी लाइफ में कोई ना कोई आता रहेगा, इनका दिल टूटता रहेगा। दिल से ये इतने वीक हैं कि इनका मन बड़ी जल्दी फिसल जाता है। इनका मन, देखिए कुछ चीज़ें होती हैं जो हम अपने आप करते हैं, जो हमारे हाथ में होती हैं कि यार हमारा पेट भरा हुआ है फिर भी हमारी नीयत ख़राब है और हम इधर राइट लेफ्ट जाएंगे, कि यार खाना खाया हुआ है चलो बाहर जाके फिर भी कुछ ओवर ईटिंग करते हैं। जैसे कि मेरे साथ सिचुएशन आप देख सकते हैं कि मेरा डिस्टर्ब होता था, घर पे खाना खाया होता था, फिर भी बाहर गए, काम डिस्टर्ब हो गया, कुछ अच्छा मिला खा लिया, तो उसकी वजह से मेरी हेल्थ पे प्रॉब्लम आई। यही रिलेशनशिप के अंदर होता है कि आपको घर पे सब चीज़ें मिल रही हैं, सेक्स, कपड़ा, पैसा सब मिल रहा है, फिर भी आपका मन जो है वो किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, कुछ ना कुछ हो रहा है। तो ये हॉरोस्कोप के अंदर डिस्टर्बेंस है, डिप्रेशन तो नहीं है, क्या है, कैसे है, किस वजह से जा रहे हो, उसकी तो हम डेप्थ तक जाना एक अलग चीज़ हो गई। बट ये रीजंस हो सकते हैं कि जिसे हम कहते हैं कि मल्टीपल अफेयर्स होने के चांसेस बन सकते हैं।
ये तो हो गया वो फीमेल के अंदर, फीमेल के हाथ के अंदर हम marriage line देख सकते हैं, ठीक है। मैंने बताया कि दो लाइनें हैं, तीन लाइनें हैं, ठीक है, कोई बात नहीं कि आदमी का कुछ छोटा रिलेशन बना मगर उसके बाद ख़त्म हो गया। अगर दो तीन से ज़्यादा है तो इसका मतलब हो गया कि ये सिचुएशन फिर हमने हार्ट लाइन के साथ भी देखनी है कि हार्ट लाइन में कुछ किस तरह का आदमी का नेचर है, उसका दिमाग किस तरह का है। तो ये सारी चीज़ें हो गई marriage line की। फिर मैंने एक बताया हुआ है marriage line में अगर फोक बन रहा है तो इसका ये मतलब है कि आगे जाके ये रिलेशन टॉक्सिक हो सकता है। बट ये आपको यंग लड़कियों में बहुत कम देखने को मिलेगा। ये अक्रॉस थर्टी, जैसे शादी को चार पाँच साल हो गए हैं तो इस तरह के चांसेस आपको देखने को मिल सकते हैं। ये वाले फोक, दूसरे फोक के नहीं, ये वाले फोक की, तो उसमें चांसेस मिल सकते हैं। बट अगर आप सोचेंगे सत्रह से अठारह साल की लड़की में अगर मिल रहा है तो फिर समझ लीजिए कुछ और ही उसके दिमाग में चल रहा है, तो फिर हमें पूरा हैंड एनालिसिस करना पड़ेगा। एक हो सकता है कि अगर स्टार्टिंग में फोक दिख रहा है ऐसे और ऐसे करके जा रही है लाइन, तो इसका ये मतलब है कि आपकी शादी में कुछ ना कुछ परेशानियां चल रही हैं। अभी लड़की खुद ही तैयार नहीं है शादी के लिए। अगर लड़की से आप रिलेशनशिप में हैं और रिलेशनशिप में आप कह रहे हैं कि आज हमने शादी करनी है, आगे ये प्लानिंग करनी है, बट दिस सन शोज़ कि अभी उसके दिमाग में भी क्लियर नहीं है कि शादी करनी भी है और ये ठीक जाएगी या नहीं जाएगी, तो कहीं ना कहीं उसके दिमाग में कन्फ्यूजन है और वो शादी के लिए अभी तैयार नहीं। तो ये पीरियड आपको थोड़ा सा डिस्टर्बेंस वाला कर सकता है आगे जाके। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं जो हमने, कुछ चीज़ें हैं जो हम लड़की के हाथ में देख सकते हैं कि हाँ जी ये marriage line के अंदर हम लड़की के female hand के अंदर देख सकते हैं। बाकी मैं ये बोलूँगा कि अपने आप डॉक्टर बनने की कोशिश मत कीजिए, ये कहीं ना कहीं चीज़ें डिस्टर्ब ही करें, ठीक है। पूरे हैंड को, पूरे हॉरोस्कोप के एनालिसिस करने के बाद किसी के बारे में कुछ भी कहना ठीक है कि ये इस तरह का ग्राफ जाएगा। ऐसे ही किसी के बारे में ब्लंटली कहना ये मेरी आदत भी नहीं है और मैं आपको भी नहीं कहूँगा कि आप इस चीज़ को अपने दिमाग में रखें। आशा करता हूँ दी गई जानकारी ठीक लगी होगी। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।